देखो भाई, अपना भारत एक बहुत बड़ा देश है और भारत के हर कोने का इन्वायरमेंट अलग अलग है। यदि हम साउथ इंडिया की बात करें तो साउथ इंडिया अपनी नेचुरल ब्यूटी के कारण जाना जाता है। वहाँ पर बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर जाकर आपका मन खो जाएगा, आप उस जगह के दीवाने हो जाओगे। तो भाई आज इस वीडियो में हम साउथ इंडिया की साइड ही ड्राइविंग करने वाले हैं, वो भी बस को, जिसके अंदर 50 पैसेंजर बैठे हुए होंगे और जिसको हम लोगों को ड्राइव कराना है Bangalore to Chennai. बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, बहुत ही बेहतरीन सीन आप लोगों को रास्ते में देखने को मिलने वाले हैं और नेचुरल ब्यूटी की कमी तो आप लोगों को गेम प्ले के दौरान देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली है। तो जल्दी से मैं अपनी दुकानदारी को शुरू कर लेता हूं। तो hey guys, what's up, it's me Ajay and you watching gaming Bhaiji और आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो भाई आज इस वीडियो में हम जिस bus simulator गेम को खेलने वाले हैं उसका नाम है bus simulator ultimate. ये गेम पहले गूगल प्ले स्टोर पर था, लेकिन अभी है या नहीं है ये मुझे भी नहीं पता है, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए चेक किए। लेकिन पिछली बार जब मैंने इसे चेक किया था करीब करीब 7 दिन पहले, तो उस टाइम तक ये गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं था। लेकिन फिर भी आप इसे इंस्टॉल करा सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो गूगल की मदद से। तो यदि आप डाउनलोड करना चाहते हो तो गूगल बाबा पे जाओ, लिखो bus simulator ultimate download, आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा। तो अभी ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्ट गेम पर चलते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, नीचे Instagram हैंडल दिखाई दे रहा होगा वहां पर फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और एक चीज़ जो आप लोगों को करनी है भाई, दोबारा बोल रहा हूँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, नीचे जाओ लाल बटन को दबाओ, जाओ जल्दी से, चलो फिर बस में। तो भाई ये है बेंगलोर का बस स्टैंड और अपनी बस चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। सारे पैसेंजर बैठ चुके हैं, सारी टिकट अपनी बिक चुकी है और बस अपनी हाउसफुल है। 50 पैसेंजर टोटल बैठे हुए हैं, एक ड्राइवर है, एक कंडक्टर है, तो टोटल हो गए 52 व्यक्ति जो फिलहाल बस में बैठे हुए हैं। और बस के अंदर हम लोगों ने फुल सेवा दे रखी है, वाईफाई भी दे रखी है और यहाँ पर खाने पीने की चीज़ें भी हम साथ में लेके चल रहे हैं। और हो गई है बेंगलोर में बारिश स्टार्ट, तो इस बारिश के बीच हम लोगों को आज ड्राइविंग करनी है। सबसे पहले हम बस स्टैंड से बाहर निकलते हैं। बस स्टैंड से बाहर निकलते ही हमारा स्वागत करते हैं सूरजमुखी के बहुत ही शानदार पौधे, मतलब फूल। और अभी जो टाइम है ना, ऑलमोस्ट मॉर्निंग का है, बजे होंगे करीब करीब 4 या 5। इसकी वजह से आप लोगों को पूरी तरह से काली रात यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। अभी हम आ चुके हैं हाईवे पे। हम लोगों को ये लोकल रास्ता कुछ देर के लिए फॉलो करना है, उसके बाद हम चले जाएंगे हाईवे पर। चेन्नई 383 किलोमीटर दूर है और यहाँ पर सभी बंदे रात के टाइम में ड्राइविंग कर रहे हैं दारू पी के, इस वजह से वो हमारे साथ एक्सीडेंट कर रहे हैं। हम तो अपनी साइड चल रहे हैं, फिर भी वो एक्सीडेंट कर रहे हैं। परचेज बेटर व्हीकल्स, अरे यार इससे बेटर व्हीकल करेंगे परचेज, अभी हमारे पास पैसा नहीं है। मोड एप्लीकेशन इस्तेमाल नहीं कर रहे ना हम, मोड होता तो बहुत पैसा होता। हम ओरिजिनल एप्लीकेशन के साथ खेल रहे हैं अब। ये 360 डिग्री कैमरा एंगल जिसके साथ व्यूज़ तो बहुत बढ़िया आते हैं, लेकिन एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हैवी है आज, और इस वजह से हमें आगे निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा। इस वजह से हमें थोड़ी सी स्पीड कम करके ही चलना पड़ रहा है। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे व्हीकल ज़्यादा आने लग जाते हैं भाई।
भाई तेरी आंखें खराब है इस वजह से तू स्क्रीन पर नहीं देख पा रहा है। एक पैसेंजर कह रहा है कि मैं स्क्रीन पर कुछ भी नहीं देख पा रहा हूँ। तो सबसे पहले डॉक्टर जुनेजा के पास जा, अपनी आंखों का चश्मा बनवा, उसके बाद उसे पहन, फिर स्क्रीन देखना। अरे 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 बच गया, मेरे को लगा एक्सीडेंट हो गया था। ये साइड में लेफ्ट हैंड साइड में एक गहरी खाई, खाई के नीचे एक झील, झील के दूसरी साइड एक पहाड़, पहाड़ के ऊपर बर्फ भी दिख रही है मेरे को। हर प्रकार का एनवायरनमेंट हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है भाई। ये पौधे हैं, ये आ गया फ्यूल पंप यानी पेट्रोल पंप। यहाँ पर हम लोगों को फ्यूल नहीं डलवाना है तो हम यहाँ पर नहीं रोकने वाले हैं, हम बिल्कुल स्ट्रेट चलने वाले हैं। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। अरे रुक गई भाई, जैसे ही बारिश का नाम लिया बारिश एकदम से रुक गई। एकदम से भगवान ने कहा कि भाई मेरी टंकी खत्म हो गई है, मैं अभी पानी रोक देता हूँ, तो उन्होंने पानी रोक दिया। अभी फिर से सामने से एक टैक्सी, फिर से एक्सीडेंट किस चीज़ के साथ हुआ I don't know, लेकिन जो भी हुआ भाई गलत हुआ। मैं एक्सीडेंट नहीं कर रहा हूँ, मैं ड्राइविंग बिल्कुल सही कर रहा हूँ, फिर भी कोई आके मेरे को टक्कर मार रहा है तो मैं क्या ही करूँ भाई। मैं केवल अपनी जिम्मेवारी ले सकता हूँ, बाकियों की थोड़ी ले सकता। अरे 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 हो गया हो गया, बैलेंस हो गया, थोड़ा सा अनबैलेंस हो गया था, बिल्कुल नीचे ही उतर गया था मैं तो अब की बार तो। अभी यहाँ से रास्ता जाएगा भाई चेन्नई की तरफ। चेन्नई करीब करीब 287 है शायद, क्लियर नहीं दिख रहा, इतने 280 प्लस किलोमीटर के आसपास है। यहाँ से राइट हैंड साइड जाना है जो हमें लेके जाएगा हाईवे पर। और सामने देखो सूरज चाचू बाहर निकलने वाले हैं। ये एयरपोर्ट है, लाइट हाउस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। बहुत सारे एरोप्लेन खड़े हैं <laughs> जिनकी पूंछ लाल और नीले रंग की है। बहुत सारी गाड़ियाँ भी खड़ी है, एक एम्बुलेंस भी यहाँ पर खड़ी हुई होती है हर टाइम ही। और जस्ट हम अरे अरे ये लैंडिंग देखो भाई एरोप्लेन की। जैसे ही हम अभी पार करेंगे इस एयरपोर्ट को तो हमारे सामने आता है एक टोल प्लाजा, जहां से हम लोगों से पैसे मांगे जाएंगे। पीछे आप लोगों को सूरज मामू भी दिखाई दे रहे होंगे जो बहुत ही बेहतरीन दिख रहे हैं, बहुत ही गोल टाइप के हैं, थोड़े से नकली लग रहे हैं लेकिन ठीक है। पुलिस की गाड़ी भी आ रही है पीछे पीछे, इनको तो रास्ता देना पड़ेगा वरना ये मामू बना के अपना चालान काट देते हैं। यहाँ से निकल जाते हैं, जाओ भाई जाओ जाओ जाओ। गई पुलिस की गाड़ी आगे, हम रह गए पीछे, बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे कट गए 644.3 के डॉलर। पता नहीं कितना हुआ रोकड़ा तो मेरे को, लेकिन के है तो यार हजारों में बात कर रहे हैं। अरे फिर से एक्सीडेंट, अब किसने किया, पकड़ो उसको, किसने एक्सीडेंट किया, आगे कोई नहीं है। अरे मैंने कॉफी दी ही नहीं तो भाई कॉफी खंडेगी कहाँ से पैसेंजर। कुछ तो लॉजिकल बातें करो यार। एक तो पता नहीं कौन भूत पीछे लगा हुआ है जो एक्सीडेंट कर रहा है बार बार, और फिर ऊपर से इन भाइयों के अलग ही नखरे कि मेरी कॉफ़ी गिर गई, मुझे स्क्रीन दिखाई नहीं दे रही। आगे से मैं कुछ भी नहीं देने वाला, कोई भी सुविधा नहीं दूंगा आप लोगों को। जस्ट एक टूटी फूटी गाड़ी में आप लोगों को लेके आऊंगा, आप उसी में खुश रहने वाले हो। गाय गई है पीछे, गाय का दूध बहुत फायदेमंद होता है, पिया करो। ये अपना झंडा राइट हैंड साइड में, ट्रैक्टर भी खड़े हैं यहाँ पे तो भाई।
पुलिस की गाड़ी जस्ट अपने से आगे है। अरे सामने कुछ तो है, कुछ तो दिखाई दिया मेरे को भाई, बोर्ड टाइप का। अच्छा आगे जाके मोड़ है, फिर आएगा हमारे सामने, जो भी चीज़ होगी अपने सामने आ जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा ये था भाई ढाबा टाइप का कुछ, यदि खाना वाना खाना हो तो रुक सकते हैं। आउटलेट है ये, पैसेंजर आउटलेट, लेकिन हम नहीं रुकने वाले यहाँ पे। हमारे पैसेंजर बड़े बेकार हैं, मैं इनको कुछ नहीं खिलाऊंगा आज। ये मेरे नाक में दम करके रखे हुए हैं भाई। कोई कहता है स्क्रीन दिखाई नहीं दे रही, कोई कहता है कि तेरी बस बिल्कुल बेकार है, कोई कह रहा है कि मेरी कॉफ़ी ही गिर गई। कॉफ़ी तो मैं लेके ही नहीं आया था, कॉफ़ी गिरेगी कहाँ से पागल आदमी, तू घर से लेके आया था क्या? अभी यहाँ से टर्न लेना है हम लोगों को बेंगलोर की चेन्नई की तरफ, तो नीचे से जाएंगे चेन्नई की तरफ। और समुद्र हमारा इंतजार कर रहा है, समुद्र के अंदर नाव भी है, तो भाई यहीं से निकल जाते हैं हम।
Exit right.
बाय बाय समुंदर, मिलते हैं भाई कभी फिर।
Turn left.
अभी टाइम नहीं है, 50 बंदे बैठे हुए हैं, मेरे को पीट देंगे यदि लेट करा दिया। अरे भाई कितना खतरनाक और हैवी ड्राइवर था ये, एकदम से टर्न लेके गया मेरे आगे से, बिल्कुल सामने से। अभी तक दिन नहीं निकला है, मैं चेन्नई में जस्ट पहुंच चुका हूं, 90 किलोमीटर दूर हूं, लेकिन दिन अब तक नहीं निकला भाई। कब निकलेगा दिन, कब होगी सुबह? I don't know कि गेम वाले क्या करते हैं। ये एक नहर टाइप का कुछ, ओ हो बच गया। अरे यार इतना दूर से जाने के बाद भी एक्सीडेंट दिखा रहे हैं। It is little very to आगे पता नहीं, मैं पढ़ नहीं पाया। ये यहाँ पे भी रुके हुए हैं, मैं तो नहीं रोकने वाला भाई, मेरे पास इतना सब्र नहीं है। फिर से एक माइनर एक्सीडेंट, अब की बार किस उल्लू के पट्टे ने किया था भाई? वैसे ही पागल बना रहे हो यार। सामने रेल गई ऊपर से, यदि आप लोगों ने देखा तो अच्छी बात है, नहीं देखा तो पीछे जाओ 10 सेकंड और फिर देख ले लो। अब ये बस हमें आगे नहीं जाने देगी, हमें इसके पीछे रहने का शौक है नहीं। ये फिर से मेट्रो आ गई ऊपर, 2-2 मिनट की सर्विस है मेट्रो की, और हम चेन्नई पहुंचने ही वाले हैं जस्ट भाई। 35 की स्पीड रखनी है, और ये बस वाला हमसे मेंटेन भी करवा रहा है, वरना हम कहाँ 35 की स्पीड रखे। अरे यार अब किसने किया ये, कितने माइनर एक्सीडेंट हो गए। फिर से इसकी कॉफ़ी गिर गई यार, ये कॉफ़ी कहाँ से लेके आ रहा है पता कर दिया, मेरी बस में कॉफ़ी कहाँ से आ रही है। छोड़ूंगा ना मैं उस कॉफ़ी बेचने वाले को। हाँ तो मार टक्कर, मार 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 मार। अरे ले ले भाई, इतनी अच्छी बस ले रहा है, थोड़ा सा एक्सेलेरेटर भी दबा, जल्दी जल्दी जाओ घर पे यार।
Continue straight.
नहीं जाने देगा। खैर मेरा तो वो बस स्टॉप ही आ गया, अभी मैं तो यहाँ से टर्न ले लूँगा, तू जा कहीं पर भी तेरे को जाना है, जा भाग जा।
Turn right.
यहाँ से हम टर्न ले लेते हैं। ये है बस स्टैंड अपना चेन्नई का, छोटा सा बस स्टैंड है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। इससे बड़े बड़े स्टैंड तो मैंने छोटे छोटे सिटीज़ के देखे हैं।
You have reached your destination.
यहाँ पर एंट्री कर ली है हम लोगों ने, अभी टर्न लेंगे और ये अपना पार्किंग स्लॉट है, इसके लिए अंदर ले जाकर हम अपनी बस को पार्क कर देंगे। और पार्क करने में होती है थोड़ी सी परेशानी, और परेशानी का सामना हम करना नहीं चाहते, तो हम पार्क करते रहेंगे अपने आप। बस आप यहीं तक गेम प्ले को देखो। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, अच्छी लगी तो डिसलाइक कर देना। कोई सजेशन को क्यूरी तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। तो कल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।